नमस्कार दोस्तों, मैं Nitish kumar learn maths में आपका स्वागत करता हूं। आज के वीडियो में हम Mock 32 का Discussion करेंगे। यह 75 Hard सीरीज का 32वां वीडियो होगा। चलिए शुरुआत करें। क्वेश्चन नंबर 1 में क्या है, इसमें है कि सेलिंग प्राइस जो है 28 टाइम्स इक्वल है कॉस्ट प्राइस ऑफ, अच्छा सेलिंग प्राइस ऑफ 28 आइटम्स इक्वल है कॉस्ट प्राइस ऑफ 16 आइटम के, तो हमें बताना प्रॉफिट या लॉस परसेंट क्या होगा। 28 आइटम का सेलिंग प्राइस मतलब 28 का सेलिंग प्राइस होगा 28 एसपी इक्वल है 16 के कॉस्ट प्राइस के। तो यहाँ से selling price by cost price आप देखेंगे तो कितना आ गया, 16 बाई 28 आ गया ना। इसको 4/7 लिख सकते हैं। कहने का मतलब कि अगर मान लीजिए इसका, अच्छा सेलिंग प्राइस बाई कॉस्ट प्राइस लिखना है, माफ करें, अगर इसका सेलिंग प्राइस 4 यूनिट है तो कॉस्ट प्राइस 7 यूनिट है, मतलब 3 का लॉस हुआ है। तो लॉस का प्रतिशत कितना हो जाएगा, 3 का हुआ है 7 पे गुना का 100, 14 तो या बयालीस दशमलव समथिंग करके आना चाहिए। तो ऐसे भी देख लीजिए 300/7 है तो कितना आ जाएगा, सच्चों का अट्ठाईस, दो तीस, सात दूना चौदह दशमलव नौ एट छः, चलिए एट सिक्स, क्योंकि 3 से तो कम ही आ रहा है ना, 43 से, तो सही आंसर आ गया ऑप्शन नंबर 4। क्वेश्चन नंबर 2 में है कि दो नंबर है जिसका रेशियो है five is to nine, LCM दिया है 405, तो हमें बताना नंबर्स क्या होगा। जो number A is to B दिया है ना, ए आपका क्या है फाइव इज टू नाइन, हम मान सकते हैं कि ए का वैल्यू 5 का मल्टीपल हो गया और बी का वैल्यू क्या होगा 9 का मल्टीपल, कोई दिक्कत नहीं है। यहां से अगर आप एलसीएम लेंगे ना ए एंड बी का, तो 5 एंड 9 तो आएगा ही, इसके साथ साथ क्या आएगा के भी आ जाएगा, मतलब ये वैल्यू आ गया 45 के, जिसका वैल्यू है 405, तो के का वैल्यू कितना आ गया 9। अगर के का वैल्यू 9 है तो नंबर्स कितना हो जाएगा, एक 45 हो जाएगा और एक कितना हो जाएगा नौ इक्यासी। तो 45 और 81 कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर 2। क्वेश्चन नंबर 3 में है आपका कि diameter of base of right circular cylinder जो है 56 सेंटीमीटर, हाइट है 18 centimetre, area of curve surface चाहिए। तो कर्व सरफेस एरिया कितना होता है, ये होता है 2 पाई आर एच होता है ना, तो 2 लिखेंगे ही, 22/7 लिखेंगे। रेडियस कितना हो जाएगा, अगर डायमीटर है 56 तो रेडियस हो गया 28, हाइट है 18, सच्चों का 28 हो गया, तो अठारह दूना सच्चों का अट्ठाईस, चार दूना आठ और 22 को 8 से करेंगे तो कितना आ जाएगा 176, 176 को 18 से गुना करना है तो अठारह छक्के अठहत्तर से 108 बचा 10, अठारह सत्ते कितना हो जाएगा आपका 125, नहीं आठ सत्ते छप्पन, 126 हो जाएगा ना, 108 और 18 126, 126 और 10 कितना हो गया 136, फिर 18 और 13 31, क्योंकि 136 था ना, तो ये 3 1 6 8 करके ऑप्शन है कुछ, हाँ है, सही उत्तर आ गया ऑप्शन नंबर 1। ठीक है, आगे चलो। क्वेश्चन नंबर 4 में है कि एवरेज वेट ऑफ 45 स्टूडेंट जो है कितना 55 है। वेट ऑफ टीचर को अगर आपने इंक्लूड किया है तो वेट जो है एवरेज वेट 300 ग्राम से बढ़ जाता है, तो वेट ऑफ टीचर क्या होगा। पहले 45 स्टूडेंट है, यहाँ पे हम एन लिख लेते हैं, इधर हम एवरेज लिख लेते हैं।
तो जब एन का वैल्यू 45 है तो एवरेज कितना है 55, कोई दिक्कत नहीं। एक इसमें ऐड किया है हमने टीचर को, तो अब टोटल 46 हो गया। एवरेज कितना हो गया, एवरेज में इंक्रीमेंट हुआ है 300 ग्राम का। बोले कि चलो ठीक ही है भैया। तो जो टीचर है इसका वेट कितना होगा, अगर टीचर का वेट भी 55 किलोग्राम होता तो कोई इंक्रीमेंट नहीं होता, लेकिन ऐसा नहीं, पूरा एवरेज 300 ग्राम से बढ़ गया है। तो कितने लोगों का वेट 300 ग्राम से बढ़ा, 46 लोगों का जो वेट है वो 300 ग्राम से बढ़ा। तो टोटल एक्स्ट्रा वेट लेके टीचर आया होगा 46 इंटू थ्री हंड्रेड। बात समझ में आ गई। अभी हमें इसको किलोग्राम में कन्वर्ट करना है तो हम 1000 से भाग दे देंगे, गया गया, यहाँ पे आ गया 55 प्लस छत्तर अठारह चार तीन बारह एक तेरह, तेरह दशमलव आठ, तो आंसर आ गया 68.8। तो जो टीचर है ना उसका वजन कितना आ गया है 68.8 केजी, जो कि है ऑप्शन नंबर 4। क्वेश्चन नंबर 5 में है कि 15% ऑफ 40% ऑफ और नंबर 30 है तो नंबर क्या होगा। नंबर एन है, इसका 15% मतलब पंद्रह बटा सौ, किसका चालीस बटा सौ का, ये हो गया है 30, जीरो से जीरो गया, पंद्रह दूना तीस, दो दूना चार, दो पच्चे दस, एन का वैल्यू कितना आ गया 500। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर निकल के आएगा ये क्या आएगा ऑप्शन नंबर 1। क्वेश्चन नंबर 6 में है कि 15% में 6% का सक्सेसिव डिस्काउंट देने के बाद सेलिंग प्राइस 9588 हो जाता है, तो हमें बताना है मार्क प्राइस कितना था। मान लीजिए मार्क प्राइस एम है, 15% डिस्काउंट का मतलब हुआ कि 20 का माल 17 में मिलेगा, 6%, 6% का मतलब क्या हो जाएगा 3/50 हो जाएगा ना। तो 50 का जो आइटम है ये कितना में मिलेगा 47 में मिलेगा, और ये जो वैल्यू है ये कितना है 9588। अगर देखें तो 17 से 17 चौक का 17 पच्चे पचासी, 17 छक्के दो तल से 17 चौके अड़सठ, 47 से करेंगे तो कितना बार बन जाएगा, एक बार में 47 और फिर 9, 47 दूना 94। तो यहाँ से एम का वैल्यू कितना आ गया है 12 पे 3 शून्य, और सही उत्तर क्या आ गया ऑप्शन नंबर 3। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर 7 में कि greater greatest possible length of scale क्या होगा, जो फॉलोइंग को एग्जैक्टली मेजर कर ले, जैसे 12 फीट हो गया, 12 फीट 9 इंच हो गया, 16 फीट 3 इंच हो गया एंड 23 फीट 6 इंचेज हो गया। तो यहाँ पे हो गया 15 फुट, 15 फुट को लिखेंगे तो कितना आ जाएगा 15 गुना 12 इंचेज मतलब 180 इंच। ठीक, आगे चलिए 12 फुट 9 इंच ये कितना हो जाएगा इंचेज है, तो बराबर है चौवालीस से एक सौ चौवालीस और 9 एक सौ तिरपन, वन फिफ्टी थ्री इंचेज, यहाँ पे भी इंचेज लिख लेते हैं। फिर जो है 16 फीट एंड 3 इंच कितना आ जाएगा 16 गुना बारह एक सौ बानवे, और एक सौ बानवे और तीन एक सौ पंचानवे, वन नाइन्टी फाइव इंच, और आपका जो है 23 फीट 6 इंचेज कितना हो जाएगा, बारह तिया छत्तीस, बारह दूना चौबीस, तीन सत्ताईस, दो सौ छिहत्तर और छः दो सौ बेरासी इंच। अगर आप देख पाएंगे तो ये सब किससे डिविजिबल है, क्योंकि हमें इसका चाहिए H C F. H C F आप निकालिए कितना आ जाएगा, इसका एच सी एफ आ रहा है तीन, क्योंकि पहला भी तीन से डिविजिबल है, पाँच तीन आठ एक नौ, नौ पाँच चौदह एक पंद्रह, हाँ तो सब तीन से डिविजिबल है, तो एच सी एफ आ गया तीन। अगर एच सी एफ तीन आ गया इसका मतलब क्या होना चाहिए, तेईस इंच, तीन इंच होना चाहिए। उम्मीद करते हैं चीज़ें आपको समझ में आई होगी। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर फोर में है कि ए जो है फोर किलोमीटर प्रति घंटा से वॉक मीन्स चलता है एंड फाइव आवर्स के बाद बी जो है स्टार्ट करता है साइकिल से, उसके पीछे दस किलोमीटर प्रति घंटा से। हमें बताना है how far from the start does B catch up with A. तो शुरू से कितने देर के बाद बी जो है ए को पकड़ लेगा। बी यहाँ पे है, ए पाँच घंटा चल चुका है, मतलब इन दोनों के बीच का दूरी बीस किलोमीटर हो गया है, क्योंकि चार किलोमीटर प्रति घंटा के रफ्तार से जा रहा है। ये जा रहा है फोर किलोमीटर प्रति घंटा के रफ्तार से, ये जा रहा है दस किलोमीटर प्रति घंटा के रफ्तार से। अगर हम देखें तो पाँच घंटे के बाद जो है अगर आपने टाइमर स्टार्ट किया तो जितना देर ए चलेगा उतना ही देर ए चलेगा, तभी तो जाके एक दूसरे को मीन्स दोनों एक साथ चलना स्टार्ट किया और जब मिलेगा उस समय भी एक ही साथ रहेगा। इसका मतलब हुआ कि जो टाइम है दोस्त वो क्या हो गया है, सेम। अगर टाइम सेम हो गया है तो डिस्टेंस का जो रेशियो है ना वो स्पीड के रेशियो के बराबर हो जाएगा। तो यहाँ से D1 one by D two, मान लीजिए D1 जो है वह A के द्वारा तय की गई दूरी है, D2 जो है B के द्वारा तय की गई दूरी है, तो ये चार बटा दस आ जाएगा, जिसको आप दो बटा पाँच भी बोल सकते हैं। बीच का गैप तीन है, ये जो बीच का गैप तीन है मतलब जो है D2 B जो है A से तीन यूनिट ज़्यादा ट्रेवल किया। लेकिन क्वेश्चन में बोला कि नहीं, ये तीन यूनिट का वैल्यू बीस है, क्योंकि बी को बीस किलोमीटर ज़्यादा जाना पड़ेगा। हमें निकालना है कि शुरू से दूरी कितना है, तो शुरू से दूरी तो पाँच यूनिट है, क्योंकि बी पाँच यूनिट गया है, तो पाँच का वैल्यू कितना हो जाएगा सौ बटा तीन, जिसको आप तैंतीस दशमलव तीन तीन किलोमीटर बोल सकते हैं। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर। क्वेश्चन नंबर नाइन में है आपका कि ratio should be in what ratio जो है लेंटिल का मतलब दाल हुआ, जिसके में एक का प्राइस है सेवेंटी सेवन पॉइंट फाइव, दूसरे का एटी थ्री पॉइंट फाइव, और जो रिजल्टिंग होना चाहिए वह एट्टी किलो एट्टी रुपीज़ पर किलोग्राम होना चाहिए। Seventy seven point five, eighty three point five और यहाँ पे मिक्सचर होना चाहिए एटी। तो इधर से अगर माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा टू पॉइंट फाइव, और इधर से माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा थ्री पॉइंट फाइव। पाँच सत्ते पैंतीस, पचास है पच्चीस। तो जिस रेशियो में किया गया वो रेशियो है आपका सात अनुपात पाँच, जो कि ऑप्शन नंबर टू। नंबर दस में क्या दिया है, ए इज टू बी का वैल्यू दिया और ए हमें निकालना है। तो रेशियो में आप एग्जैक्ट वैल्यू भी मान के चल सकते हैं, जैसे फाइव एंड वन दिया हुआ है रेशियो, तो ए का फाइव एंड बी का वन मान सकते हैं, नहीं तो फाइव का कोई भी मल्टीपल और बी के लिए जो है सेम मल्टीपल के साथ वन को मल्टीप्लाई करना होगा।
तो हमें जो निकालना है ना, three A plus four B बटा three A minus four B, A का वैल्यू पाँच रखेंगे तो कितना आ जाएगा, बी का वैल्यू वन, पंद्रह जो चार, नीचे आ जाएगा पंद्रह माइनस चार, तो ये आंसर आ गया उन्नीस अनुपात ग्यारह का, जो कि है ऑप्शन नंबर थ्री। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में है कि वीर जो है दो सौ गुआवा लेता है अट्ठारह सौ में, कुछ गुआवा सड़ा हुआ था जिसको फेंक दिया एंड बाकी जो गुआवा है उसको चौदह रुपए के हिसाब से बेचता है और उसे प्रॉफिट हुआ है दो सौ तीन तीस रुपए का। तो हमें बताना कितना उसने बेच दिया, फेंक दिया मीन्स कितना सड़ गया था जिसको फेंका। इनिशियली जो है टोटल अमरूद कितना था दो सौ और कॉस्ट प्राइस कितना अठारह सौ। क्वेश्चन में दिया है कि इसे प्रॉफिट हुआ है दो सौ तीस रुपए का। अगर प्रॉफिट दो सौ तीस रुपए का हुआ है तो सेलिंग प्राइस कितना हो गया भैया, बीस सौ तीस रुपए सेलिंग प्राइस हो गया इसका। प्राइस क्या है, सेलिंग प्राइस पर अमरूद जो है ये है चौदह रुपए, यही दिया है। चौदह रुपए के हिसाब से अगर टोटल पैसा आपको मिल रहा है बीस सौ तीस रुपए, तो नंबर कितना होगा, किसका नंबर, अच्छा अमरूद का। अगर अच्छा अमरूद का हम नंबर आपसे पूछे जाए तो बोलेंगे कि बीस सौ तीस टोटल है, उसको चौदह से भाग दे दो, एक बार में चौदह, अब फिर क्या बचा तिरसठ, तो चौदह पच्चे चौदह चौके छप्पन, छप्पन हो गया, फिर क्या बचेगा सात, तो सत्तर, चौदह पच्चीस सत्तर, मतलब टोटल एक सौ पैंतालीस ही बेचा है। अगर एक सौ पैंतालीस ही बेचा है तो खराब कितना हो गया, खराब हो गया है दोस्त दो सौ में से एक सौ पैंतालीस जाएगा आपका, बच गया पचपन, पचपन तो खराब हो गया। प्रतिशत में क्या आएगा, पचपन खराब हुआ है दो सौ में तो गुना का सौ कर लो, गया गया, आ गया सत्ताईस दशमलव पाँच प्रतिशत। तो सत्ताईस दशमलव पाँच प्रतिशत अमरूद जो है वो खराब हो गया है। क्वेश्चन नंबर बारह में है कि राम जो है पाँच बटा आठ ऑफ वीकली सैलरी रेंट पे, एक बटा तीन ऑफ रिमेनिंग फूड पे, और इसके बाद उसके पास चालीस रुपये बचते हैं, तो उसका सैलरी क्या है। मान लीजिए सैलरी एन है, अगर पाँच बटा आठ वह रेंट पे दे दिया तो उसके बाद बचेगा कितना, तीन बटा आठ, ये है बचा। किसके बाद बचा है भैया, रिमेनिंग। ये बोल रहा है कि रेंट देने के बाद उसके पास एन का तीन बटा आठवां हिस्सा बच जाता है, इसमें एक बटा तीन हिस्सा तो उसके फूड पे चला जाता है, तो बचा कितना, दो बटा तीन हिस्सा बचा। ये टोटल रिमेनिंग हुआ जिसका वैल्यू क्वेश्चन में दिया है चालीस, दो से कितनी बार में जाएगा बीस बार में, और तीन से चला गया तो एन का वैल्यू हो गया एक सौ साठ रुपये। मतलब कि वीकली जो इनका इनकम है वो एक सौ साठ रुपये है, जो कि बहुत ही ज़्यादा कम है।
क्वेश्चन नंबर तेरह में हमें इसका सक्सेसिव डिस्काउंट निकालना है। इस टाइप का क्वेश्चन आपने बहुत देख लिया है। अगर आप डी इफेक्टिव पे जाएं दो के लिए, ये आता है डी वन जोड़ डी टू। अच्छा, ये करने की जरूरत ही नहीं है, सीधे थर्टी एट पॉइंट एट कर देंगे, क्योंकि बीस और दस तीस और पंद्रह पैंतालीस जोड़ने पे आ रहा है और पैंतालीस से कम होना चाहिए। यहाँ पे जो जो ऑप्शन दिया है, ऑप्शन में देखिए डिजिट्स सेम है, केवल डेसिमल को चेंज किया। थ्री दशमलव एट एट बहुत ही ज़्यादा कम है, थ्री एटी एट हो ही नहीं सकता, जीरो दशमलव थ्री एट एट का सवाल ही नहीं पैदा होता। दो डिजिट आना चाहिए डेसिमल के पहले, एक ही ऑप्शन है तो इसी को टिक कर देंगे। हाँ, अगर आप देखना चाहे फॉर्मूला तो D one plus D two minus D one D two by hundred ये था दो के लिए। तो पहले हम दस एंड बीस को अगर हम लेके चले तो यहाँ पे डी इफेक्टिव जो है ये आ जाएगा आपका दस जोड़ बीस माइनस दस गुना बीस बटा सौ, ये आपका आ जाएगा अट्ठाईस। एक और डी इफेक्टिव निकालेंगे पैंतालीस के साथ, मतलब पंद्रह के साथ, तो पंद्रह जोड़ अट्ठाईस माइनस पंद्रह गुना अट्ठाईस बटा सौ, ये कितना आ गया फोर्टी थ्री में से पंद्रह अट्ठी बीस से पंद्रह दूना तीस एंड बारह बयालीस, तो चार दशमलव दो माइनस चला जाएगा, तो कितना बचेगा आपका अड़तीस दशमलव आठ। बस हो गया ऑप्शन नंबर टू। तो ऐसे भी कर लीजिए, यहाँ पे करने की जरूरत ही नहीं थी क्योंकि ऑप्शन ही वैसा है। क्वेश्चन नंबर चौदह में एक, एक इलेक्शन है, इलेक्शन में दो कैंडिडेट है, टेन परसेंट जो है वोट नहीं डाला है और वन फिफ्टी वोट जो है वो क्या इनवैलिड है। विनर को तीन सौ पचास वोट ज़्यादा मिले हैं ओपोनेंट से और वह fifty percent of total voters on the voter list जो है उसको वोट मिला है। तो हमें बताना percentage of votes of defeated candidate out of total voters on the voter list. आइए मान लीजिए जो टोटल है ना, टोटल वोटर ये कितना है हंड्रेड परसेंट, या फिर हंड्रेड परसेंट या आप हंड्रेड एक्स मान के चल सकते हैं, क्योंकि बीच में देखेंगे आप कि ये एक सौ पचास का भी सीन आया है। अगर टोटल वोटर हंड्रेड एक्स है तो कितने ने कास्ट किया या कास्ट छोड़िए वैलिड वोट कितना होगा। आप बोलोगे हंड्रेड एक्स में से नाइन्टी एक्स ने तो वोट ही किया है, उसमें से डेढ़ सौ इनवैलिड है तो वैलिड हो गया नाइन्टी एक्स माइनस वन फिफ्टी, कोई दिक्कत नहीं है। एक कैंडिडेट का नाम ए रख लेते हैं, दूसरे का बी रख लेते हैं। क्वेश्चन में बोला है कि जो जीता है उसको फिफ्टी परसेंट मिला है टोटल वोट का, मतलब टोटल वोट तो फिफ्टी है, तो इसका फिफ्टी परसेंट कितना हो जाएगा फिफ्टी एक्स, कोई दिक्कत नहीं। अगर नाइन्टी एक्स माइनस वन फिफ्टी में से फिफ्टी एक्स इसको मिल गया तो इसको कितना मिलेगा, इन दोनों का डिफरेंस तो माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा फोर्टी एक्स माइनस वन फिफ्टी मिला है, तो कितना से हराया है, ये जो डिफरेंस होगा उतना से ही हराया है। तो ये आ गया दस एक्स जोड़ एक सौ पचास, क्वेश्चन में दिया तीन सौ पचास से हराया है, तो यहाँ से दस एक्स का वैल्यू आ जाएगा दो सौ, एक्स का वैल्यू आ गया है ट्वेंटी, एक्स का वैल्यू ट्वेंटी आते ही टोटल वोट हो जाएगा कितना दो हज़ार।
तो परसेंटेज जो निकालना है ये आपका आएगा forty x minus one fifty बटा दो हज़ार गुना का सौ, यही है दो जीरो से दो जीरो, एक जीरो से एक जीरो, मतलब चार एक्स माइनस पंद्रह बटा दो। एक्स का वैल्यू कितना है बीस, तो बीस चौका अस्सी में से पंद्रह गया, दो से भागा देंगे तो ये आ गया पैंसठ बटा दो, जिसको आप बत्तीस दशमलव पाँच प्रतिशत भी बोल सकते हैं और सही उत्तर आ जाएगा option number two. Question number पंद्रह में कि राज जो है ट्वाइस टाइम लेता है सुजय से एंड थ्राइस जो है रौनक से एक काम को करने में। तो यहाँ पे if Sujay can do the work in six days, तो तीनों मिलके कितने दिन में काम करेंगे, कोई दिक्कत नहीं। आइए देखिए, यहाँ पे राज लिखा हमने, ये सुजय लिखा और ये लिखा रौनक, ठीक है, ये राज था। यहाँ पे हम इफिशियंसी का रेशियो लिख लेते हैं। अगर आप देखें तो क्वेश्चन में बोला है कि राज जो है ना सुजोय से कितना टाइम ज्यादा लेता है, दो गुना टाइम ज्यादा लेता है। तो इफिशियंसी तो टाइम का उल्टा हो जाता है, तो इनका इफिशियंसी वन होगा, इसका इफिशियंसी टू होगा, मतलब ए वन है तो ये कितना है टू है, कोई दिक्कत नहीं। फिर बोला है कि राज जो है ना एंड रौनक, रौनक से तीन गुना टाइम लेता है, इसका मतलब अगर इसका इफिशियंसी एक है तो रौनक का इफिशियंसी तीन होगा, एक है तो कितना हो गया तीन होगा, कोई दिक्कत ही नहीं। अब जो है सुजोय जो है काम को छह दिन में कर सकता है, तो टोटल वर्क कितना हो जाएगा दो गुना छः बारह हो गया है। हमें समय निकालना है कि सब मिल के कितने दिन में करेंगे, तो तीन दो पाँच एक छः, तो आंसर आ गया दो दिन। तो टू डेज में टोटल का टोटल काम तीनों लोग मिलकर कर लेंगे और सही आंसर आएगा option number three. Question number sixteen में है कि ए जो है दो बटा पाँच काम करता है बारह दिन में, बी सात बटा आठ काम करता है इक्कीस दिन में, तो ए एंड बी मिलके पूरा काम कितने दिन में कर लेंगे। यहाँ पे ए है, यहाँ पे बी है। देखिए दो बटा पाँच काम अगर करता है बारह दिन में दोस्त, तो एक काम कितने दिन में करेगा तीस दिन में, ए ने तीस दिन में किया है। बी के लिए बोला है सात बटा आठ काम करता है इक्कीस दिन में, तो एक काम कितने दिन में करेगा चौबीस दिन में, तो यहाँ पे आ गया चौबीस। अभी टोटल काम ना इनका क्या होना चाहिए एलसीएम, तो चौबीस और तीस का एलसीएम कितना हो जाएगा एक सौ बीस आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। ए का इफिशियंसी चार हो जाएगा, बी का इफिशियंसी पाँच हो गया। तो अगर टाइम निकालना है तो आपको क्या हो जाएगा एक सौ बीस काम करेगा दोनों मिलके, तो पाँच चार नौ, तीन से करेंगे तो आ गया चालीस बटा तीन, चालीस बटा तीन डेज का मतलब हो गया ऑप्शन नंबर वन। सेवनटीन पे देखते हैं। सेवनटीन में बोला है कि एक पर्सन है जो 20 किलोमीटर प्रति घंटा के स्पीड से जाता है, 30 के स्पीड से आता है, अगर दो घंटे का टाइम लगा है तो पूरा डिस्टेंस क्या होगा। देखिए टोटल में दो घंटे का टाइम लगा। पहले हम पूछेंगे एस एवरेज कितना है, आप बोलोगे देखो two S one S two by S one plus S two. ऐसा क्यों? क्योंकि जितना गया है उतना ही आया। तो दो गुना बीस गुना तीस बटा बीस और तीस कितना हो गया पचास, गया पाँच से छः बार में, तो ये आ गया चौबीस किलोमीटर प्रति घंटा। अगर चौबीस किलोमीटर प्रति घंटा है, इसका मतलब क्या होगा कि पूरा जर्नी को हम हटा के ये बोल सकते हैं कि अगर वो 24 किलोमीटर प्रति घंटा से जाता तब भी उसे दो घंटे का ही टाइम लगता आने और जाने को मिलाकर। इसका मतलब जो डिस्टेंस होगा ना टू टाइम्स डी, ये हो जाएगा चौबीस गुना दो। टू टाइम्स डी क्यों? क्योंकि डी यूनिट गया है और डी यूनिट आया भी तो है। तो यहाँ से डी का वैल्यू कितना हो गया, 24 किलोमीटर। इसका मतलब कि वो 24 किलोमीटर दूर गया था और सही आंसर आएगा ऑप्शन नंबर वन। क्वेश्चन नंबर अठारह में कि एक बैंक है जो compound interest at the rate of five percent per annum पे पे करता है। कंपाउंडिंग है हाफ ईयरली। कस्टमर जो है सोलह सौ रुपये डिपॉजिट किया है एक जनवरी को और एक जुलाई को, तो rate of interest, the interest he would get on the sum deposited at the end of one year क्या होगा। देखिए ये जो रेट है ना आपको फाइव बाई टू मतलब कि कितना हो गया two point five percent पर सिक्स मंथ मिल रहा है। बोले कि हाँ मिल तो रहा है। अगर वो बंदा एक ही जैसे सोलह सौ रुपये दिया है जनवरी में, तो जनवरी वाले पे दो छमाही का इंटरेस्ट लग जाएगा। जुलाई में जो सोलह सौ रुपये दिया है उस पे एक छमाही का इंटरेस्ट लगेगा। मतलब कि इस पे जो है जनवरी वाले पे एक पाँच बाई दो लगेगा, एक और पाँच बटा दो लगेगा, और इस पे कितना लगेगा, पाँच बटा दो लगेगा। ठीक है, आइए चलते हैं। तो अगर हम आर इफेक्टिव निकालने जाएं तो आपको पता है आर इफेक्टिव कैसे निकालते हैं। ये होता है आपका टू आर जोड़ आर स्क्वायर बटा हंड्रेड परसेंट। यही होता है जब आर एंड आर सेम हो। आर का वैल्यू फाइव बाई टू पुट करेंगे तो ये फाइव आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका पच्चीस बटा चार गुना सौ, तो ये इतना आ गया। तो और ये आ जाएगा सोलह पच्चीस इक्यासी, इक्यासी बटा सोलह प्रतिशत, कोई दिक्कत नहीं है। तो जो आप कंपाउंड इंटरेस्ट निकालने जाएंगे, पहला जो सोलह सौ है उस पर दो बार इंटरेस्ट लगा था तो उस पर तो इक्यासी बटा सोलह परसेंट आ गया। जो दूसरा दिया है वो एक जुलाई को सबमिट किया है सोलह सौ, उस पर एक ही बार का इंटरेस्ट कंपाउंड होगा, एक ही बार का इंटरेस्ट लगेगा, तो सीधा पाँच बटा दो प्रतिशत। ये तो यहाँ से आ जाएगा इक्यासी प्लस दो सौ से करेंगे तो कितना बार में जाएगा, आठ, आठ बार में आठ पच्चीस चालीस, इक्यासी और चालीस मिलकर आ गया एक सौ इक्कीस, मतलब उसे कुछ कुल एक सौ इक्कीस रुपए का इंटरेस्ट मिलने वाला है। आगे चलिए उन्नीस में है कि एक हेमिस्फेरिकल डोम है of a dome having diameter तीन पॉइंट पाँच मीटर है, जिसको पेंट करना है। कॉस्ट ऑफ पेंटिंग है बीस पैसे पर सेंटीमीटर स्क्वायर, तो इनसाइड से पेंट करने में कितना लगेगा। जब आप डोम को पेंट करोगे ना दोस्त, तो जो उसका हेमिस्फेरिकल रीजन है उसी को पेंट करेंगे ऐसे करके, है ना, इसके अंदर वाला। तो हमें सी एस ए चाहिए। सी एस ए कितना होता है, टू पाई आर स्क्वायर, दो गुना बाईस बटा सात गुना डायमीटर है तीन दशमलव पाँच, मतलब सेवन बटा टू तो डायमीटर है, रेडियस कितना हो जाएगा सेवन बाई फोर, तो आ जाएगा फोर्टी नाइन बाई सिक्सटीन। कोई दिक्कत नहीं, दो से आठ बार में, चार बार में, ग्यारह बार में, तो ग्यारह गुना सात बटा चार, ये तो हो गया सी एस ए।
कॉस्ट जब निकालने जाएंगे तो कितना आ जाएगा, ग्यारह गुने सात बटा चार जो है इसको बीस से गुना करना पड़ेगा। बीस जो है ना ये पर सेंटीमीटर स्क्वायर है, यहाँ पे जो है ये तो मीटर स्क्वायर है। मीटर स्क्वायर को सेंटीमीटर स्क्वायर में कन्वर्ट करने के लिए एक पे एक दो तीन चार शून्य से मल्टीप्लाई करेंगे, अभी सही है, तो चार पचे बीस हो गया, तो ये आ जाएगा आपका तीन आठ पाँच पे चार शून्य। ये पैसे हैं रुपीज में कन्वर्ट करने के लिए सौ में से डिवाइड कर देंगे, दो जीरो से दो जीरो चला गया, और आंसर कितना आ रहा है यहाँ से अगर आप देखेंगे तो जो आंसर निकल के आएगा three eight five zero zero rupees आएगा, और सही उत्तर आ गया है ऑप्शन नंबर आपका थ्री। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में है कि एक certain rate of interest per annum पे difference between compound interest, compounding annually and simple interest जो है दो साल का है बहत्तर रुपये। तो हमें बताना रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है। हमें पता है कि जो डिफरेंस होता है ना दो साल का, S I minus C I minus S I, माफ करिए एस आई टू ईयर के लिए ये आपका होता है आर स्क्वायर बटा हंड्रेड परसेंट, किसका, पी का। तो यहाँ पे प्रिंसिपल कितना है पाँच पे एक दो तीन गुना आर स्क्वायर बटा सौ, एक और सौ, इसका वैल्यू कितना दिया है बहत्तर, दो जीरो से दो जीरो गया, एक से ए गया, पाँच से दो बार में, तो आर का वैल्यू कितना गया बारह। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर निकल के आएगा ऑप्शन नंबर फोर। तो इसी के साथ इस पेपर का सॉल्यूशन होता है कंप्लीट। अगर आपके कोई सुझाव या कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर पूछ लीजिए। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में नए पेपर के सॉल्यूशन के साथ।